आजकल कोई भी शुद्ध चीज़ पाना बहुत ही मुश्किल हो गया है, क्योंकि आजकल के टाइम पे हर चीज़ में हमको मिलावट मिलती ही मिलती है। तो फ्रेंड्स, ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए आज मैं क्या की हूँ, आप लोग के लिए एकदम शुद्ध और देसी चीज़ से मैं आपके लिए घी बनाऊंगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है। आप चाहे तो भगोना या चाहे कोई खुली मुंह वाले बर्तन यहाँ पे ले लीजिएगा। यहाँ मैंने सात से आठ दिन वाला जो मलाई है उसको मैंने रखा था, वही मैं यूज़ कर रही हूँ। ज़्यादा पुराना मलाई आप लोग बिल्कुल यूज़ मत कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, एक और बात है कि जब भी, भी आप घी निकालने के लिए मलाई को इकट्ठा कर रहे हैं ना, तो एक चम्मच दही पहले उसमें डाल दीजिएगा, उसके बाद आप मलाई को रखते जाइएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिएगा कि कितना फ़र्क आता है। ये जो मलाई है ना फ्रेंड्स, प्योर गाय का जो दूध होता है उसी का मलाई है, क्योंकि मेरे घर पे गाय है तो उसी का मलाई बहुत मोटी मोटी सी निकलती है। और गाय का दूध जो होता है ना, उसका जो मलाई निकलता है वो हल्का सा पीला रहता है। आप लोग जो शुद्ध मलाई है वैसे ही पहचानिएगा कि हल्का पीला उसमें रहता ही है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और एक चम्मच की मदद से मैं इसको फेंट रही हूँ। हाथ को बहुत ही तेज़ी से घुमाना है। यहाँ हम मिक्सी का यूज़ नहीं कर रहे हैं, हाथ से ही इसको हम लोग फेंटेंगे। ठीक है, आप लोग देख पा रहे होंगे कि मैं चम्मच को कितनी तेज़ी से घुमा रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, कितने तेज़ी से इसको घुमाना पड़ता है। उसके बाद मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा और मैं इसमें पानी डाल दे रही हूँ। देखिए, थोड़ा सा और पानी डाल रही हूँ और चम्मच को घुमाते जा रही हूँ। एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालते जाना है और चम्मच को घुमाते जाना है और मलाई को फेंटते जाना है। ठीक है फ्रेंड्स, लगातार मलाई को फेंटने के बाद देखिए जो मलाई है हमारा बटर मिल्क जैसे दिखना शुरू हो गया है। घबराइएगा नहीं, इसी से हम लोग आज घी निकालेंगे। देखिए मैं आपको चम्मच को उठा के भी दिखा रही हूँ और थोड़ा सा मैं इसको और फेंट ले रही हूँ। सो फ्रेंड्स, मेरे थंबनेल देख के आपको तो पता लग ही गया होगा कि मैंने यहाँ पे कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट की बात की थी। तो फ्रेंड्स, सीक्रेट इंग्रेडिएंट आ गया है। थोड़ा सा हल्का सा पिंच इसमें नमक डाल देना है। नमक इसलिए डाल देना है कि इसमें से जो घी निकलेगा ना, बहुत जल्दी निकल जाएगा। यकीन नहीं हो रहा ना फ्रेंड्स, तो इसको आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। उसके बाद मेरे कमेंट सेक्शन में आके मुझे बताइएगा कि मैंने आपका काम आसान किया या नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए मैंने इसमें नमक मिलाने के बाद मैं इसको चम्मच की मदद से इसको उठा के भी मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, एकदम ये एक थिक दही जैसे हो गया। देखिए इसको मैं चम्मच से ऐसे निकाल के दिखा रही हूँ, दही जैसे ये बैठ गया है, क्योंकि हमने इसमें नमक मिलाया है इसलिए ये ऐसे हो रहा है। तो फ्रेंड्स, इसमें फेंटना बहुत ज़रूरी है। जितना आप लोग अच्छा फेंटेंगे उतना ही इसका रिज़ल्ट अच्छा आएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे लगातार फेंट रही हूँ। ठीक है। सो फ्रेंड्स, मैं आप लोग से ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग वीडियो तो देखते ही हो, ठीक है, लेकिन लाइक नहीं करते हो। फ्रेंड्स, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
अब देखिए, इसको मैंने गैस पे चढ़ाया था तो ये इसमें से एक येलो कलर निकलना शुरू हो गया है, क्योंकि येलो कलर इसलिए निकल रहा है कि मैंने पहले ही बताया था कि ये शुद्ध देसी जो गाय का जो मलाई है, इसमें से इसीलिए येलो कलर निकल रहा है, ठीक है। एक और चीज़ आप लोग देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है ना, एकदम छेना जैसे निकल रहा है, है ना, छेना जैसे निकल रहा है और हल्का हल्का सा यहाँ जलना शुरू हो गया है। हमारा जो मलाई है यहाँ पे जलना शुरू हो गया है, क्योंकि हमारा जो काम है वो आगे बढ़ रहा है। हाँ, एक और बात फ्रेंड्स, इसको ना गैस पे चढ़ा के आप लोग साइड मत हो जाइएगा, ठीक है, क्योंकि ये नीचे से जल जाएगा। ऐसे नॉर्मली जलना एक होता है और जो नीचे चिपक जाना एक और बात होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे घी निकलना शुरू हो गया है, मैं आपको दिखा रही हूँ, और यहाँ पे जलना भी शुरू हो गया है। देखिए मैं आपको चम्मच से ऐसे उठा के दिखा रही हूँ ना फ्रेंड्स कि यहाँ से थोड़ा थोड़ा घी निकलना शुरू हो गया है। देखिए मैंने पहले ही कहा था कि ये झटपट आप लोग का बन के रेडी हो जाएगा। नमक मिलाने से ना हमारा काम और भी आसान हो जाता है, ठीक है। जो टाइम लगता है उससे आधा टाइम में हमारा काम ख़त्म हो जाता है। देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा जलना शुरू हो चुका है और साइड साइड से घी निकलना शुरू हो चुका है। एक और बात फ्रेंड्स, वीडियो को ना स्किप करके मत देखिएगा। स्किप करके देखने से क्या होता है ना, एक एक स्टेप आप लोग मिस कर देते हो। मिस करने के बाद जो रिजल्ट मिलना चाहिए वो रिजल्ट मिलता नहीं है, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, ठीक है। ये देखिए पूरा घी अच्छे से निकलना शुरू हो गया है। ऑलमोस्ट हमारा 80% घी निकल चुका है और जो 20% है और निकलना बाकी है। अब हमारा घी निकल चुका है। एक छन्नी के मदद से हम घी को छान लेंगे, किसी कटोरी में चाहे किसी में भी, किसी बर्तन में हम लोग इसको छान के अलग कर लेंगे। घी को जब मैं छान रही हूँ ना, एक चम्मच को छन्नी के ऊपर रख के इसको हल्का हल्का से प्रेस कर रही हूँ ताकि जो बाकी बचा हुआ घी है वो निकल आए। ऐसे करने से क्या होगा ना फ्रेंड्स, जो चम्मच को दबाने से ज़्यादा से ज़्यादा जो घी है वो निकल के आ जाएगा। इसलिए मैं बोल रही हूँ कि चम्मच को हल्का हल्का सा आप लोग प्रेस कीजिएगा। ये जो बाकी जला हुआ छेना निकला है, इसको छेना ही बोलेंगे, इसको हम लोग फेंकेंगे नहीं, ठीक है। इसमें थोड़ा सा चीनी मिला के रोटी के साथ भी खा सकते हैं या फिर नॉर्मली खा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमारा घी निकल के रेडी है और बहुत ही कम समय में मैंने आपको बताया है कि यहाँ कैसे घी निकालना है। तो फ्रेंड, मैं एक कंटेनर लेके इसको उसमें शिफ्ट कर दे रही हूँ। अब आप इसको किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, चाहे रोटी, पराठा या फिर किसी सब्जी, किसी में भी आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मैंने आपको बता दिया ना कितने आसान तरीके से घी निकालना। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिएगा।